करिए। चलिए। अभी स्टार्ट बिल्कुल भी नहीं किया था क्लास, सर्वर डाउन होने की वजह से। नाउ हम स्टार्टिंग से जैसे कर रहे थे ना, वहीं से कंटिन्यू करते हैं। पहले 20 तक क्वेश्चन दिए थे और उसी के अकॉर्डिंग, तो कोई बच्चा ये टेंशन ना लेके सर हमारी क्लास तो छूट गई है या हमारी क्लास रह गई है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। <clears throat> चलिए सर, क्या क्या कर लिया हमने? अच्छा, हमने फॉर्मूला देख लिया। फॉर्मूला देखने के बाद फिर आगे हमने काफ़ी सारी चीज़ें, ये डाउट में था ना, थर्टीन क्वेश्चन कितने बच्चे का डाउट में बताइए। थर्टीन थर्टीन क्वेश्चन कितने स्टूडेंट का डाउट है बता दीजिए। थर्टीन चैट में बता दीजिए आप, चैट देख लेते हैं किस किस का है। निशा, भारत, निधि, अरमान, आशुर, स्नेहा, रजनी, प्रीति, जितने भी बच्चे हैं, शिवानी, दानिश, सभी बता दीजिए। थर्टीन क्वेश्चन दिया था मैंने होमवर्क में, किसी का डाउट है तो बताइए, नहीं तो फिर हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। बताएं फटाफट। डाउट राजलक्ष्मी, ओके। चलिए सर, सवाल में क्या कहता है, सेलिंग प्राइस दे रखा है बीस रुपए, वेरिएबल ग्यारह, वेरिएबल सेलिंग कॉस्ट, ये सर क्या आ गया, वेरिएबल सेलिंग कॉस्ट, ठीक है, यानी सर हमारा वेरिएबल सेलिंग कॉस्ट का मतलब हमारा वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दे रखा है, वेरिएबल सेलिंग कॉस्ट, तो यानी सर ये दोनों मिला के हमारे चौदह रुपए की कीमत आ गई वीसी। fixed overhead दे रखा है और फिक्स सेलिंग ओवरहेड, दोनों मिला के हमारा फिक्स कॉस्ट आ जाएगा यहाँ सर कितने आ जाएंगे, पाँच चालीस और दो बावन, पाँच चालीस और दो बावन, सेवेंटी नाइन, ट्वेंटी थाउजेंड। चलिए sir, you are required compute break even point express in the amount of sales in rupee, number of unit must sold to earn profit, how many unit sold. ठीक है, एक एक करके। सबसे पहले break even point, sir break even point, break even point का फॉर्मूला बता दीजिए। Break even point is equal to F C divided by P V R into hundred. Sir PVR निकाल लेते हैं, PVR is equal to contribution divided by sales into hundred. Sir sales बता दीजिए, सेल्स में क्या आएगा सर? सेल्स में हमारा आ जाएगा क्या, यहाँ पे यूनिट में नहीं गिवन तो सीपीयू निकाल लेंगे, cost per unit, cost per unit निकाल लेंगे, है ना। तो तो ये वाला फॉर्मूला नहीं लगाते क्योंकि हमें टोटल सेल्स पता है, यूनिट दे रखा है नहीं दे रखा सर, तो ये फॉर्मूला नहीं लगाते हैं हम, सीधा लगाते हैं नीचे कौन से वाला, सीपीयू वाला लगाते हैं, सीपीयू वाला। ठीक है सर, फिक्स कॉस्ट कितना है सेवन नाइन्टी टू, सीपीयू कितना आएगा चौदह छः रुपये डिवाइडेड बाय छः, तो ये आ गया एक लाख बत्तीस हज़ार। और सर ये जो आया ना ये दैट इज यूनिट। अब बोल रहे हैं सर इसे ना आप बताओ सेल्स में, रुपीस में, तो रुपीस में break even point कितना होगा सर? अगर आप यूनिट एक लाख बत्तीस हज़ार बेचोगे और एक यूनिट बीस रुपए का बेचोगे तो रुपीस में आ जाएगा ना, तो सर ये आ जाएगा छब्बीस लाख चालीस हजार। इसके बाद कहता है number of unit sold profit sixty thousand per year, साठ हजार प्रॉफिट, तो desire sales, desire sales DS लिख दिया, desire sales, formula fix cost plus profit, शायद ये फॉर्मूला पहले नहीं लिखा है, डिवाइडेड बाय आपका आ जाता है सीपीयू। तो सर फिक्स कॉस्ट कितना है सेवन नाइन्टी टू प्लस में प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या है सर साठ हजार डिजायर, मतलब हम इतना चाहते हैं, डिवाइडेड बाय छः, तो आपका सेवन नाइन्टी टू प्लस में सिक्सटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय छः, one forty two, one forty two. Point number three कहता है how many unit must be sold to earn profit ten percent on sales. तो सर आपको क्या चाहिए, आपका सेल्स होना चाहिए is equal to VC plus में टीसी और प्लस प्रॉफिट होना चाहिए कितना, टेन परसेंट ऑफ सेल्स का, यही तो आप चाहते हैं।
और सॉरी वीसी प्लस में एफसी, वीसी प्लस में एफसी, ये होना चाहिए। सर अब सेल्स मान लेते हैं, हमें रुपीस तो पता है सेल्स का, लेकिन सेल्स बनता कैसे है? सेल्स बनता है रुपीस पर यूनिट इनटू में यूनिट, इसी से बनता है। तो रुपीस तो पता है हमारा बीस रुपए, यूनिट नहीं पता, मान लो एक्स, यूनिट नहीं पता तो लेट एज्यूम एक्स। वीसी पता है क्या सर? बिल्कुल वीसी पता है चौदह रुपए। एफसी पता है क्या? पता है सर पाँच सेवन नाइन्टी टू। तो ये जो प्रॉफिट होगा ये इस ट्वेंटी एक्स का, तो कितने बनेंगे ये? टू एक्स। समझ में आ रहा है इक्वेशन? सॉल्व कर लीजिए तो ये आ जाएगा eighteen x is equal to आपका ये फोर्टीन है ना, तो इनटू में यहां भी एक्स आएगा क्योंकि ये पर यूनिट है सर। तो इसको मैं अगर लिखूं फोर्टीन एक्स तो किसी को कोई समस्या, किसी को कोई परेशानी? तो सर यहाँ पे कर लेते हैं हम क्या, यहाँ सेवन नाइन्टी टू रह जाएगा और इधर चौदह और दो सोलह, ट्वेंटी एक्स माइनस में सिक्सटीन एक्स हो जाएगा। तो अगर इसको पूरा सॉल्व करें हम तो जवाब आ जाएगा एक्स डिवाइडेड बाय हो जाएगा हमारा फोर, तो इसको फोर से डिवाइड कर दो, seven ninety two divided by four, one ninety eight unit. तो सवाल का कहना है कि अगर 198 यूनिट बेचोगे ना तो मुनाफा 10% होगा। चेक करना चाहोगे? कर लो सर। सेल्स होगा 198 इंटू में 20, 198 इंटू में 20, तो ये सेल्स उनतालीस लाख साठ हजार माइनस में वीसी हो जाएगा 198 इंटू में 14, यानी सर सत्ताईस लाख बहत्तर हजार। इसको जब माइनस कर दोगे छत्तीस लाख सॉरी उनतालीस लाख साठ हजार से, तो यह आ जाएगा ग्यारह लाख अट्ठासी हजार। ये क्रॉस वेरीफाई कर रहे हैं, minus F C seven ninety two minus seven ninety two, तो जवाब आ गया हमारा उनतालीस हजार सॉरी थ्री नाइन्टी सिक्स। अब इसका टेन परसेंट निकाल लो तो आपका प्रूफ हो जाता है कि क्या करना है। सर अंश, अंशु का कहना है सर इसका पीवीआर क्यों नहीं निकाल सकते, हमें सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं, पीवीआर कंट्रीब्यूशन कर लीजिए, आपकी इच्छा है, पीवीआर से कर सकते हैं, ऐसा मैंने नहीं कहा कि इसका पीवीआर नहीं करना, पीवीआर से भी करते तो हमें ये वाला स्टेप एलिमिनेट हो जाता, खत्म हो जाता, मतलब ये करना नहीं पड़ता, डायरेक्ट आ जाता। तो मैंने कहा था आपको कर सकते हो अंशु, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या इस पॉइंट में बता दीजिए मुझे फटाक से, फटाफट बता दीजिए, किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या तो है क्या इसमें? इसके बाद आप।